कभी रूठना कभी मचलना कभी खिल खिला कर हस पढ़ना कभी कूदना कभी फुदकना कभी चिडियों संग बातें करना दिन भर खेल खिलाना साथी भागम दोड़ी कभी न ठकना सच में बच्चों की अपनी एक दुनिया होती है उमंग और कौतुहल से भरी जहां वो मस्त रहते हैं कौतुहल जिग्यासा, निरीक्षन बच्चों की विशेष्टाएं है खोजी प्रवृत्ती के ये बच्चे जैसे सब कुछ सीखना जान लेना चाहते हैं इनके लिए नई-नई चीजों को जानने और समझने का जरिया है खेल खेलना उनकी एक स्वाभाविक प्रवृत्ती है Early Childhood Care and Education यानि के प्रारंभिक बाल शिक्षा एवं देख भाल में इन बातों को बहुत महत्वदी आ गया है तो आईए देखते हैं कि बच्चे किस तरह खेल खेल में ही बहुत कुछ सीख जाते हैं बच्चे हमेशा खोज करना चाहते हैं वे नए नए प्रियोक करना चाहते हैं वे अपने आसपास के वातावरण के बारे में जानना चाहते हैं चूकर और सुनकर महसूस करना चाहते हैं साथ ही इसके लिए प्रोटसाहन भी मांगते हैं और चुनौतियों से भी नहीं गवराते इन सब के लिए जरूरत है इने अवसर मिलना मार्गदर्शन मिलना बड़ों की सहायता और सुरक्षा मिलना और हम बड़ों का काम है इन बच्चों की इनी जरूरतों को पूरा करते हुए इने स्वतंत्र रूप से सूचने का मौका देना स्वतंत्र रूप से सूचने का ये मौका हम इने खेल खेल में ही दे सकते हैं खेल भी ऐसा हो जो बच्चों के सरवांगीन विकास के अधिक से अधिक अवसर दे साथ ही साथ बच्चों को खुद ही सीखने के लिए वो नए-णए अनुभव पाने के लिए प्रेरित कर सके बच्चा खुल कर कुछ कह सके, अपनी बात समझा सके आखिर यही तो शिक्षा का उद्देश्य है, यह तभी हो सकता है जब खेल को बाल केंद्रित, ज्यान वर्धत, चुनोती पून, दबाव रहित और आकरशक बनाया जाए खेल-खेल में तो बच्चे सीखते ही हैं, पर इसमें शिक्षिका का भी बहुत बड़ा योगदान होता है चोटे बच्चों को समझना और उन्हें समझाना शिक्षिका के लिए हमेशा से ही एक चुनोती भरा कारे रहा है प्रारमधिक बाल शिक्षा एवं देख भाल को लेकर हमारे मन में कई प्रशने हैं पूर्व प्राथमिक शिक्षा की जब हम बात करते हैं, तो प्राथमिक शिक्षा से पहले के जो अवस्ता है बच्चों की, यानि कि शे साल से कम की, उसको हम पूर्व प्राथमिक शिक्षा कहते हैं, पर आज कल शे और आट साल तक के बच्चों को भी पूर्व प्राथमिक श उसी तरह की होनी चाहिए, उसी तरह का एक continuation होना चाहिए, जैसे की पूर प्राथमिक शिक्षा में है, कुछ ऐसी खास शमताएं हैं, जिनके लिए ये पीरिड बहुत ही आवश्यक है, जैसे की भाश्या के लिए, भाश्या के लिए, जो देर साल से लेकर के पांच साल तक का रची की उमर का, बहुत ही क्रिटिकल है, उसी तरह से तीन से लेकर छेय वर्ष का जो समय है, वो एक क्रिटिकल पीरियद है बच्चों को, दूसरे बच्चों के संखेलना, सीखना, उटना, बैटना, शेर करना, को अपरेट करना, समाज़िक व्यावहार सीखना, यह जो शि जो एक बातवरन है जो हम बनाएं बच्चों के लिए वो ऐसा हो जो कि बच्चों की रुची के अनुसार हो बच्चों की आवश्यक्ताओं के अनुसार हो और सबसे जादा जरूरी है कि बच्चों की जो अपनी मनोवृति है उसके अनुसार हो इसलिए हम कहते हैं कि जो शिक् तुद देखा आपने कितना महत्वपून है ये समय इस समय बच्चों को अधिक से अधिक सीखने का अवसर दिया जाता है जिससे बच्चे बिना किसी दबाव के बहुत कुछ सीख लें और वो भी खेल खेल में इसी लिए प्रारंभिक बाल शिक्षा इवं देख भाल को इतना महत्वत दिया गया है प्रारंभिक बाल शिक्षा इवं देख भाल ही एक ऐसा कारिक्रम है जो बच्चों के सरवांगीन विकास को ध्यान में रखते हुए एक प्रेरणा दायक इवं अनुकूल वातावरन तयार करता है जहां वे स्वतंत्र रूप से एक दूसरे के साथ बा कौतुहल को शांत कर सकें प्रयोग कर सकें तथा अपनी निरीक्षन शक्ति का विकास कर सकें अपने दोस्तों के साथ चीजें बांट सकें और अपने अंदर अच्छी आदतों का विकास कर सकें इसलिए पूर्व प्रात्मिक शाला में बाल केंद्रित क्रियाएं करवाई ज अक्सर हम छोटे छोटे बच्चों पर दबाव डालते हैं कि वो छोटी उम्र में ही पढ़ना और लिखना शुरू कर दें ऐसे ही एक अभिभावक हैं मिस्टर भल्ला जिनकी चार साल की एक पोती है आज कल वे अपनी पोती को लेकर बहुत परेशान है इसे देख रहे हैं यह मेरी चार साल की पोती है गुन-गुन नर्शरी स्कूल में पढ़ती है लेकिन स्कूल जाकर इसने अभी तक कुछ नहीं सीखा ना तो इसे अभी सी आती है ना गिंती आती है और वो अपने पढ़ोसी रामलाल जी की पोती बिल्कुल इसी की उम्र की है वी सी टी ए से लेकर जेट तक अंग्रेजी जानती है डबलू एक्स वाई जेट एक से लेकर पचास तक गिंती बोल लिख सकती है सब्सक्राइब करने के खेलने कूदने के लावा तो कुछ आता ही नहीं है अरे बेटा आप कुछ पढ़ लिख भी लो यह नहीं सुनेगी पतनी क्या होगा इसका कई बार पेरेंस अपने बच्चे की अपने दूसरे उसके जो भाई भेन उससे कंपेर करते हैं तो यह एक बच्चे की और उसका बच्चे हैं उससे सोचते हैं कि हम इसको इसको इस बच्चे करके बोल रहें कि तुम अच्छा करो गे लेकिन उसका एफेक्ट बुरा हो जाएगा और बच्चा जो है वह बलकुल ही अपना इंट्रेस्ट छोड सकता है इसलिए जब भी हो बच्चे के लिए उसकी क्या अच्छी चीजे हैं उसको appreciate करो और अगर उसमें कोई चीज में कमी लग रही है तो उसको पहले analyze करिए कि क्या कारण है क्यों बच्चा उतना अच्छा नहीं कर रहा और उसमें उसकी मदद करिए बजाए direct comparison के उससे आपका बच्चे में अगर एक किलो बजन उठाने की शमता है और उसे पांच किलो उठाएंगे तो लगता तो यह है कि उपांच किलो उठा सकता है लेकिन उसके परणाम क्या होंगे यह देखने वाली बात है यही सिक्षा में लागू करिए बच्चा लिख सकता है कहते हैं लोग फोर्स करेंगे तो लिखेगा लेकिन उसका क्या मोटर डवलप्मेंट इतना हुआ है कि उसे लिखने की बात हम करा सकें नहीं हुआ है पांच साल तक मैं मानता हूं कि बच्चे को लिखने की बात आप मत करिए उसको फ्री ड्रोइंग करने दीजिए पलने दो मुझको बढ़ने दो मुझको चलने दो मुझको करने दो मुझको बोज बनाओ न पढ़ना लिखना बहुत काम है हम को करना मिस्टर भल्ला को नहीं पता कि उनकी पोती वही कर रही है जो इस उम्र के बच्चों को करना चाहिए हर बच्चे की अपनी क्षमता है कोशिश यही होनी चाहिए कि हम उनकी तुलना आपस में न करें ये बच्चे फॉर्मल रीडिंग राइटिंग नहीं कर सकते जबरदस्ती लिखने, पढ़ने और गणित सीखने का दबाव इन पर नहीं बनाना चाहिए इसलिए इनकी गतिविधियां भी आपचारिक नहीं होनी चाहिए बच्चपन की देखभाल एवं शिक्षा न केवल प्रत्येक बच्चे का अधिकार है राष्ट्र को उपलब्द होने वाली मानव रूपी पूंजी की गुनवत्ता पर भी इसका असर देखा जा सकता है बच्चों को एक उप्युक्त प्रेरक वातावरन मिलता जब पूर्व प्रात्मिक शिक्षा की चर्चा चल ही रही है तो प्रशन उठता है कि उसकी गुनवत्ता कैसे बढ़ाई जाए क्योंकि यदि गुनवत्ता बनी रहेगी तो बच्चों का विकास भी अच्छा होगा लीसके ठाएक बैण करशा सकता है और उसको चाहिए reasoning, inductive reasoning चाहिए, deductive reasoning चाहिए उसको creativity का मूका चाहिए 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 और आर्ट से संबंधित, चाह något, चाह दान से संबंधित, मिजिक संबंधित, आनन्द में काम करना है और इसके अलावा बच्चे को अपने निर्ने गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए सबसे मुख्य बात है बच्चों के लिए उप्युक्त पाठ्यचरया का निर्मान अब वो पाठ्यचरया कैसी हो? एक basic curriculum तो होना चाहिए कि बच्चे को जैसे चार साल में recognition of alphabets आना चाहिए पांच साल में ऐसे आना चाहिए लेकिन उसको अचीव करने के तरीके जो हैं वो बच्चे की कितनी ability है और उसका कितना grasping power है उससे linked होना चाहिए जहां सीखने का आधार ही खेल हो जहां शिक्षा का आधार कला हो जहां बच्चों के अनुभव को प्राथमिक तादी जाए जहां बच्चों की सोच को माननेता मिले अब प्रश्ण उठता है इस बाल केंदृत पाठ्थे चरया को क्रियानवित कौन करेगा? पूर्फ्राथमिक शिक्षा के स्तर पर बच्चों के लिए वातावरन क्रेट करना है जिसमें बच्चे अपने आप से सीखें तो उसको करने के लिए हमें एक ऐसा टीचर जही है जो कि बच्चों के संग खेल सके, कूट सके, गानागा सके, बच्चों को एक बहुत ही ट्रेणिंग की आप देखें ए तो कोई proportion ट्रेनिंग नहीं है कहीं 3 मेने का टीचर बन जाता है एंटीटी का कहीं 6 मेने का कहीं 2 साल का बनता है वेरीएशन है लोग क зрri pasta करते हैं कि वेरीशन होना बहुत अच्छी बात है और हमें इसेask requirement मिलता है ऐसी बात नहीं है हम अपने बच्चे को किस की सुपूर्द करना चाहते हैं और वो जिसके सुपूर्द करना चाहते हैं उसमें क्या योकिताएं और ख्षमताएं हम देखना चाहते हैं कौन शिक्षक बनेगा, किस योकिता के साथ बनेगा कैसी उसको training दी जाएगी, कितनी अवधीकी होगी और फिर उसका जो संचालन करेगा तो उसका monitoring कौन करेगा उसका मुल्यांगन कौन करेगा, उसका समर्थन कौन करेगा क्या regular उसको इंसर्विस training की वबस्ता हम कर पाएंगी कभी जब तक उस बात पर वचार न करें अपनी बच्चों को गुनवत्ता परक एसी सी उपलब्द नहीं हो पाएगा जब गुनवत्ता की बात चलती है तो प्रश्न ये भी उठता है कि एक शिक्षक के पास कितने बच्चे होने चाहिए जिससे शिक्षक बच्चों के साथ आसानी से क्रिया कर सकें शिक्षक बच्चों का अनुपाद क्या हो? यह है बढ़िया पूरी तरह से नहीं होते हैं अब टीचर को बहुत सपोर्ट चाहिए किसी और एक एडल्ट का जो कि उनके संग मिल करके बच्चों को संभाल सके अत्यदिक भीड भाड़ वाली कक्षा में ना तो बच्चों को घूमने का और ना ही एक दूसरे से बातचीत करने का अवसर मिल पाता है शिक्षक व्यक्तिगत रूप से बच्चों पर ध्यान देने में असमर्थ होते हैं ऐसा वातावरण चहूमुखी विकास के लिए साहायक नहीं है फिर प्रश्ण उठता है कि बुनियादी धांचा कैसा हो बुनियादी धांचे के बारे में जब सोचते हैं तो सबसे पहले ध्यान आता है बच्चों की सुरक्षा का पूर्व प्राथमिक केंद्र एक ऐसे सुरक्षित स्थान पर हो जहां बस, गाड़ी न चलती हो आसपास कहीं तालाब, नाला न हो और प्राकृतिक संसाधनों की बहुतायत हो बुनियादी धाँचा बच्चों की आवश्चताओं को ध्यान में रखते हुए बना हो और कम लागत वाला हो जहां आंतरिक वा बाहरी खेल खेलने की सुविधा हो पूर प्राथमिक शाला में एक बाहर का एक ऐसा वातवरन हो खेल खेल का समान हो, जैसे के स्लाइड झूले वगारा और ना भी हो तो कम से कम भागने दौडने की जगाँ हो कहीं चड़ने, चड़ने, कूदने की जगाँ हो , बैलंस करने की जगाँ हो जिससे कि ऑच्चे इस तरह की ऐक्टिविटीज कर सके और उनका यह जो बड़ी मास पेशियों का विकास हो सके। साथ साथ में उसमें समाज़िक विकास भी होता है, क्योंकि बच्चे हां का जो आूटडोर प्ले होता है, जो बच्चे मिल करके खेलते हैं, तो उससे उनकी समाज़िक अवशकता है, वो भी पूरी होती हैं और एक दूसरे से खेलना भी सीखते हैं। अगर एक हम अच्छे ख्लास्रूम की बात करते हैं पूर प्राथम एक शाला में तो उसमें एक खुली जगा होनी चाहिए। बच्छे का ऐसा औरॉड़ा कर सकें। विशेश आवशक्ता वाले बच्चों के लिए भी उचित विवस्था हो। जहां प्रशिक्षित शिक्षिका उनकी उचित देखरेक कर सकें। उन बच्चों को सामान्ने बच्चों के साथ रखने से विब बराबरी का अनुभव कर सकें बच्चे जब ठक जाएं तो उन्हें आराम करने की सुविधा भी हो इसके अतिरिक्त पानी की सुविधा तथा साफ सुथ्रा शौचाले की भी सुविधा होनी बहुत जरूरी है अगर बच्चे को पूरा बच्पन जीने देंगे तो अच्छा विक्सित होगा इसमें योगदान है इसकूल का इसकूल के टीचर्स का हेड़ मास्टर्स का एडमिनिसेटर्स का पेरेंट्स का और कम्यूनिटी का पैसे से काम नहीं चलेगा शिर्फ पैसा तो आप दे सकते हैं पैसे के साथ विवस्था की जिरूथ है, टेनिंग की जिरूथ है, ओरिंडेशी जिरूथ है, मोटीविशन की जिरूथ है, मोनेंटरिंग की जिरूथ है और सबसी उपर जिरूथ है बच्चों के प्रती इस देश में हर ब्रक्ती की जिम्मेदारी हो कि इस बच्चे को शिक प्रारंबिक बाल शिक्षा एवं देखभाल की एहमियत को अब सभी को जानना वस्मझना है इसलिए पूर्व प्राथमिक शिक्षा देते समय हमें बच्चों की इस उम्र की महत्ता को ध्यान में रखते हुए बच्चों के सर्वांगीन विकास के लिए प्रयास करना चाहिए जिससे बच्चे सही दिशामे सही धंग से आगे बढ़ें, क्योंकि किसी ने ठीक ही कहा है, पत्थर की भी तकदीर समर सकती है, शर्त ये है कि सलीके से तराशा जाए। पर ये तो पत्थर नहीं, बलके हमारे नन्हे नन्हे बच्चे हैं, और ये बच्चे ही हमारे देश का भविश्य हैं, जिनको भला हमन देखा कैसे कर सकते हैं। प 커리 को अप्र चैराशा है, प suspects थे बच्चे हैं। प्र हो मिले शेल जाए। झाल झाल